Hello and Jaiis student, Welcome once again to your own channel, Sir Tarun Drapani, exclusive channel for ICSE students, हाँ, हम dedicated channel हैं, सिर्फ और सिर्फ ICSE का content बनाते हैं, और आपका धेर सारा comments, धेर सारा प्यार मिल रहा है, और आपने yes comment box में लिख रखा है, Sir, hydrogen chapter कराईए, और hydrogen है, study of first element, हाँ, हमारे periodic table का पहला element, जिस हम study करने वाले हैं, और कहीं मत जाईएगा क्योंकि ये एक बहुत ही interesting और simple chapter है आपके आगे के सारे concepts इस chapter से खुलेंगे तो चलिए start करते हैं इस chapter को याद रखिएगा हमने ये सारे chapter के एक definition एक concepts लिया है और ये वीडियो आपके लिए एक बहुत important वीडियो होने वाला है तो hydrogen हाँ आपने hydrogen के बारे में जरूर सुन रखा है और क्या आप जानते है hydrogen की सबसे बड़ी विबदा क्या है hydrogen को रखे कहाँ hydrogen की position क्या हो कोई कहता है कि group 1 में होगा कोई कहता है कि group 17 में होगा अब group 1 और group 17 विचारा hydrogen जाए तो जाए कहाँ देखे, ग्रूप 1 में कौन से element होते हैं, ग्रूप 1 ये रहा, ग्रूप 1, ग्रूप 1 में येस, ग्रूप number 1 में जो elements होते हैं, वो alkali metals होते हैं, कौन से होते हैं यहाँ पर? alkali metals रे भाई कोई कली फूल की कली नहीं है ये वो metals जो soluble bases बनाते हैं उन्हें कहते हैं alkali कोई example भी दे देता हूँ lithium का example ले लो sodium का ले लो, potassium का ले लो ये हैं alkali metals group 1 में तो hydrogen को इस group में रखा गया है और कुछ लोग कहते हैं ना, hydrogen का ये group होना चाहिए group 17 group 17 कौन है group 17 है halogens का, हाँ भाई hello मतलब salt formers इसमें कौन आता है इसमें आता है iodine bromine इसमें ये gases आती हैं जो actually salt form करती है तो problem क्या है hydrogen को कहा रखें, वैसे आपके table में देखेंगे, तो आपको first element मिलेगा, कहां पर first element first table में जी, पहले ही group में, पहले ही period में पहला ही element है hydrogen तो जगडा किस बात का है तो जगडा शुरुवात कहां से हुई जगडा शुरुवात हुई, जब पहली बार एक table आया जी, पहली बार एक table आया जो mandaliv ने लाया mandaliv के periodic table क्या कहा, periodic table का concept clear नहीं है, बस type करो periodic table, ICSC class 9 by sir Tarun Rupani हाँ मेरे बनाए latest video आपको उसमें जरूर मिल जाएंगे हमें आपके लिए ही exclusive content बना रहा हूँ, ये किसी CBSC, या NCRT या और किसी का content नहीं है, ये आपकी book से content निकाला गया है और exclusive content है, सिर्फ आप लोगों के लिए, तो mandaliv ने, mandaliv ने पहला जो periodic table बनाया वो atomic masses के basis में बनाया था, तो उसमें उन्होंने hydrogen को पहली position पे रखा और वहीं से debate शुरू वहीं से जगडा शुरू जगडा किस बात का, कि hydrogen की property तो group 1 जैसी भी है, जो मैंने दिखाया जिसमें alkali metals आते है hydrogen की property तो similar to group 17 जैसी है group 17 मतलब halogenes के जैसी है, तो यही तो जगडा है, यही तो लडाई है कि hydrogen को रखे का, group 1 में रखें, कि group 17 में रखें, आपको ध्यान होना चाहिए कि modern periodic table में 18 groups हैं, याद रखेगा groups क्या होते हैं, vertical columns होते हैं, लंबे लंबे, yes vertical column होते हैं, और group number represent करता है, valence shell का, number of valence electrons का, ठीक है, तो Thompson जी, जो बाद में आए, उन्होंने कहा कि क्यों न ऐसा किया जाए, कि hydrogen की position ही सबसे अलग कर दी जाए, क्या कर उसकी symmetry भी disturb नहीं होगी और जो group 1 है, उसमें hydrogen को अलग कर दिया, group को, yes, ऐसे hydrogen को उपर कर दिया, ऐसे कर दिया, और उसके नीचे कर दिया group को, तो अलग कर दिया, top of the table कर दिया, समस्या खत्म, आईए अब समझाते हैं कि problem हुई क्यों, क्यों hydrogen को रखने की problem, position की problem क्यों आई, hydrogen को priority table में कहां रखे, तो problem इसलिए आई, कि hydrogen और alkali metals, हाँ मैंने बताया hydrogen group 1 में है alkali metals भी group 1 में है तोनों का group number क्या है, group 1, अब group 1 में जो alkali metals है, उसमें sodium भी हो सकता है, lithium भी हो सकता है, तोब क्या similarity है दुनों में hydrogen का last shell में देखो, कितने electrons हैं 1 electrons है, lithium में last shell में देखो, 1 electron है, sodium की last shell में देखो, 1 electron है तो electronic configuration सबकी क्या कर रही है, match कर रही है सबके outermost shell में कितने electrons हैं 1 electron है तो ये रहा hydrogen और ये तीनों हैं आपके alkali, yes alkali metals यही है पहली similarity, दूसरी similarity है balance electron की, हाँ भाई, electron in the outermost orbit, या outermost shell is called as the balance electron, तो outermost orbit में सब में दिख रहा है कि 1, 1, 1, 1, तो इसलिए भी दोनों में क्या है similarity है, तो electronic configuration में similarity है balance electron में similarity है, valency में भी similarity है, valency, हाँ भाई, combining capacity of the element is called as valency, हाँ, valency अगर आपको याद नहीं है, तो आपके लिए आगे chemistry में problem होने वाली है, यह chapter actually basic chapters है, अगर आप future में, yes, अब आप senior classes में, 10th में, 11th में, 12th में, sciences को बहुत अच्छा करना चाहते हैं, life में आगे science को as a carrier बनाना चाहते हैं, तो यह chapter आपका base होगा, और इसको miss, एक दम मत करेगा, यह lifelong आपको, yes, lifelong आपको help करने वाला है, आपकी chemistry को strong करने वाला है, तो alkali metals, मैंने बताया, alkali metals group 1 में पाए जाते हैं, और उसी तरह से hydrogen भी group 1 में पाए जाता है, और इन दोनों क्या करते हैं, cations form करते हैं, cations क्या होता है sir, cations मतलब positive charge ions, कैसे, क्योंकि यह क्या करते हैं, electron को loose करते हैं, देखे, hydrogen ने भी electron loose किया, बन गया positive ion, lithium ने भी एक electron loose किया, बन गया positive ion, similarly sodium and so on, तो सारे group 1 के elements क्या करते हैं एक electron lose करते हैं इसलिए यह सब इलेक्ट्र पॉजिटिव नेचर के हैं ठीक है अब आता है reducing power अथार्थ reduction की ability तो alkali metals और hydrogen दोनों ही अच्छे reducing agent है अब आप कहेंगे सब reducing agent क्या होता है अरे भाई वो जो oxygen remove कर ले उसे कहते है reducing agent देखिए hydrogen इस copper oxide का oxygen खिल लेगा देखिए copper oxide को reduce कर दिया और बना दिया copper और खुद को hydrogen को convert कर दिया और बना दिया water तो hydrogen ने oxygen चुरा लिया कि नहीं चुरा लिया क्या कहते हो एक दम यही चीज sodium भी कर रहा है जो कि एक alkali है alkali भी same process कर रहा है यह भी क्या कर रहा है इसका oxygen चुरा ले रहा है और copper oxide को copper ने convert कर दे रहा है तो जो काम alkali कर रहा है वही काम hydrogen कर रहा है again similarity दोनों हे reducing agent है burning याद रखिएगा hydrogen एक highly reactive element है oxygen में burn हो जाता है और hydrogen अपना एक oxide form करता है hydrogen के oxide को हम लोग वैसे तो water बोलते हैं पर आप इसको क्या पढ़ेंगे H2O क्या कहते हैं इसको क्या बोलेंगे आपको इसका chemical name बताना है मैं आप से पूछ रहा हूँ हाँ मेरे rising star what is chemical name for H2O water मत बूलिएगा water इसका common name है आपको इसका chemical name बताना है चलिए मुझे comment box पे जवाब करके जरू बताइएगा chemical name for H2O तो यह hydrogen का एक oxide है और hydrogen जब burn करती है तो popson बनाती है क्या और alkali metals वेशा करते हैं क्या जवाब है हाँ lithium जब burn करती है तो lithium monoxide बना देती है sodium जब burn करती है oxygen में तो sodium paraoxide बनाती है तो इसका मतलब है हर एक group 1 का metal क्या करता है yes element oxygen react करने पर अपना oxide बनाता है जो कि hydrogen भी कर रहा है यहाँ भी similar हो गया तो अब जाए कहां इतनी सारी similarity हाँ भाई अब आता है action with air अगर alkali metals को जो कि बहुत ही reactive metals होते हैं इसलिए group 1 में रखा गया है यह बहुत reactive metals होते हैं इनको रखने के लिए आप open air में ने रख सकते हैं यह इतने reactive होते हैं कि air में भी क्या कर सकते हैं tarnish कर जाते हैं ऊपर की surface इनकी क्या होती है oxygen से कोट हो जाती है moisture absorb कर लेते हैं carbonates बना देते हैं sulfides यह बहुत quickly क्या करते हैं आपने आपको react कर देते हैं environment से इसलिए इनको रखने का क्या तरीका है क्या आप जानते है sodium potassium lithium को कहां store किया जाता है इनर्ट और्गेनिक सॉल्वेंट्स में एक एग्जांपल दूँ चैज सुनके आश्चर करोगे कि sodium potassium lithium को store करने के लिए केरोसीन के जार में हाँ वही घासलेट मट्टी का तील उसके अंदर रखना पड़ता है पानी में भी रखेंगे तो react कर जाएगा सच में पानी में तो रखी नहीं सकते है और हाथ तो आप लगाई नहीं सकते है आग लग जाएगी आपके हाथ ने तो इतना reactive है आप समझ ल मेटल है hydrogen sulfur से combine कर सकता है hydrogen sulfide बना सकता है chlorine से combine कर सकता है hydrogen chloride क्लोराइड को मर सकता है similarly sodium भी yes एक alkaline metal sodium है वो भी यही सब कुछ कर सकता है they form क्या they combine with the non-metal to form the respective compounds तो यहां तो similarity होगे इसका मतलब है hydrogen is similar to alkali metals ना थमजा पहर जा आईए आप इसकी similarity आपको बताने वाले हैं group 17 हाँ group 17 का special नाम मैंने बताया था hydrogen यह 17 नंबर का group होगा सत्रवे नंबर सत्रवे नंबर पर downward जाना पड़े ग्रूप हमेशा ऐसे 17 है group उसकी बात कर रहे हैं उसमें मिलेंगे आपको कौन उसमें मिलेंगे halogen जिसमें होगा fluorine chlorine bromine iodine estetine यह सब salt formers है तो अब इनसे भी similarity है इसकी अब आप चक्कर खा जाएंगे आप आप परिशान हो जाएंगे सर यह इनसे भी similar है क्या हाँ भाई similar है मैं प्रूप करता हूँ अब आई यह electronic configuration पर देखते हैं तो hydrogen की और halogen की दोनों में क्या होता है one electron less than the nearest inert gas अब hydrogen के बाद जो अगली inert gas है वो है helium helium का पहला ही shell 2 है और वो भी complete है hydrogen उससे एक कम है one less अब आप fluorine की बात करिए fluorine group number 17 को belong करता है मैंने बताया था group 17 जी हाँ neon है इसके बाद एक element इसने के एक electron इसमें भी कम है तो इसका मतलब है similar हो गया similarity क्या मिली कि चाह हेलोजन हो चाह हाई electron कम है अपनी अगली inert gas से देखिए जैसे chlorine की अगली inert gas कौन है आरगन हो गया similarity हस गया है यह दोनों की balance क्या है वन है तो इनकी भी balance क्या है वन क्यों है क्यों है क्योंकि जब 7 लिखा है तो last shell में एक electron कम पढ़ रहे हैं तो एक electron मिल जाएगा तो chlorine क्या हो जाएगा अपना octate complete कर लेगा तो वैलेंसी वन हो गई है तो वैलेंसी hydrogen की भी बन है और इनकी इनकी भी वन है अब आता है formation of iron अभी मैंने बताया कि दोनों येस दोनों क्या कर सकते हैं एक electron short है एक electron कम है तो बोथ show a tendency to form n ions अब n ions क्या होते है negative charge जी हाँ negative ions इनमें खास बात क्या होती है एक electron को और मिल जाए एक electron अगर ये gain कर लें तो इनका क्या हो जाएगा outer most shell octet या complete हो चुका होगा inert gas के बराबर हो जाएगा और क्या खास बात है यह लोग electronegative character के हैं है hydrogen भी electronegative है hydrogen भी electronegative क्यों भाई क्यों कि ये लोग non metals है metals हमेशा क्या होते हैं remember कर लिजे मैं पूछूंगा इसके बाद हाँ मैं आपसे video के बीच में पूछूंगा कि electro negative element का या electro positive element का example दो तो metals याद रखेगा electro positive होते हैं और non metals तो ये non metals के group में है group 17 electro negative है आईए कुछ और पैचान है कुछ और भी इनका similarity है similarity है physical state halogens जैसे fluorine, chlorine वो भी gas है तो hydrogen भी एक gas है gaseous nature है इन सब का ये भी similarity है आईए atomicity से पैचानते हैं अभी पूछेंगे atomicity क्या होती है अरे भाई number of atoms required to make one molecule तो दो atom के बिना hydrogen, hydrogen gas नहीं बन सकते तो atomicity इसकी क्या है 2 है, तो halogens की भी atomicity क्या है, 2 है ये लोग diatomic हैं अथार्थ, दो atom से मिल के बने है hydrogen, fluorine, chlorine, chlorine, bromine, iodine, सब में देखिए I2, H2, F2, CL2 क्या साबित करता है diatomic दोनों में similarity तो आ गये ना गच्चा हो गये ना परिशान कि सर क्या करें, कहां रखें, क्या कहते हो तो इसलिए इसलिए Thompson की बात मानो Thompson ने सही कहा था कि इसको periodic table जो modern वाला predictable है उसमें सबसे उपर रख दो group 1 में group 1 को touch मत करो group 1 के उपर देखो ठीक है group 1 के भी उपर रख दिया है अब क्या difference है इनका alkali के साथ और yes, halogens के साथ तो इन दोनों से difference भी है difference यह है कि hydrogen जो होता है yes, hydrogen का जो atom होता है उसके पास सिर्फ एक shell होती है और वो है shell number 1 वो भी incomplete पहली shell भी complete नहीं है क्योंकि पहली shell में minimum 2 electron होना चाहिए उसके पास पहली shell में भी सिर्फ एक electron है दूसरा alkali metals की बात करो चाह है halogens की बात करो इन सब में 2 या 2 से अधिक shell है low दोनों से different भी है low तमस्य आ गई ना दोनों से difference है और hydrogen का जब oxide बन जाता है तो वो एक neutral oxide बन जाता है जबकि halogens के oxide acidic in nature होते हैं आगे जाके acid form कर देते हैं जबकि alkalis के oxides ठीक है alkalis के oxide basic in nature होते हैं आगे जाके base बन जाते हैं जैसे sodium oxide जो है yes sodium peroxide जो से कहते हैं वो आगे जाके sodium hydroxide बन जाएगा जो की basic substance है alkalis है अब आते हैं किस ने खोजा किस ने बताया तो discovery hydrogen की Henry Cavendish के नाम पे जाती है वैसे Henry Cavendish से पहले Robert Boyle ने इसे बना तो लिया था पर उनका नाम नहीं है discoverer में इसका नाम है Henry Cavendish और Henry Cavendish ने इसका नाम रखा था उस समय inflammable inflammable मतलब जिसमें flame निकलती है जिसमें आग निकलती है क्यों? क्योंकि मैंने बताया ये combustible gas है हाँ खुद जलने वाली gas supporter of combustion नहीं है supporter of combustion oxygen है जलने में मदद करती है ये नहीं कहा मैंने जल जाती है मैंने ये कहा हाँ ये खुद जल जाती है तो it is on the account of the ability to form water क्योंकि ये water भी form कर सकता है Levoiser ने इसका नाम जी हाँ नाम जो इसका hydrogen है वो Levoiser नाम के एक scientist ने दी तो आज हम जो modern नाम पढ़ रहे हैं hydrogen हम inflammable gas नहीं बोल रहे है hydrogen बोल रहे है Levoiser ने इसका नाम दिया था तो कहां पाई जाती है hydrogen तो free state में hydrogen earth crust में पाई जाती है atmosphere में पाई जाती है even volcanic gases के रूप में भी पाई जाती है हमारे atmosphere में 0.01% 1 भी नहीं 0.01% है सिर्फ जान दीजे का बहुत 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 कम है वैसे अच्छा है क्योंकि इतनी generally gas नहीं होने चाहिए पर आप sun की बात करेंगे या stars की बात करेंगे तो आप तो जानते ही है sun and star are made up of hydrogen मालूम है न वहाँ जो इतनी आग है sun में वो कहां से आई है इस hydrogen की वज़े से hydrogen combined state में भी बहुत पाये जाता है हमारे जो आसपास plant animal tissues even हमारी जो tissues है ये भी tissues किससे बनी हुई है hydrogen, carbon, oxygen, nitrogen से बनी है जी हाँ आपकी body tissues नहीं ध्यानता आपको न और hydrogen एक बहुत ही important characteristics element है सारे acid का आप कोई भी acid का मुझे नाम लेके बताईए sulfuric acid, nitric acid कोई acid नाम लो तो सारे acid में आपको hydrogen जरू मिलेगा and acid is a compound which contains hydrogen तो hydrogen हर acid में पाया जाएगा alkalis में पाया जाएगा hydrocarbons में even protein में भी पाया जाएगा और हमारे water में हमारे चारो तरफ आसपास जो पानी है उसमें भी yes पानी का formula क्या था H2O मिल गया ना hydrogen 11.1% उसमें क्या है hydrogen है आईए hydrogen तो पता चल गया कहां कहां पर है पानी में हैं, acid में, alkali में हैं तो क्यों ना इनी से बना लिया जाए क्यों ना इसी में से ही hydrogen निकाल लिया जाए हाँ भाई, निकाल सकते हैं पानी से भी निकाल सकते हैं पानी से निकालने का तो असान तरीका है आप क्या करिए, electrolysis of water कर दीजे water में current pass कर दीजे water, hydrogen भी दे देगा और oxygen भी दे देगा हाँ भाई, असान तरीका है पर हम आपको बताने वाले हैं अब acid का, sorry metal का water के साथ reaction करके hydrogen बनाने वाले हैं हम जो reactions करेंगे, सारे reactions में क्या होगा metal above hydrogen ध्यान से सुनिएगा metals above hydrogen in activity series react with water to form salt plus hydrogen यह है हमारा reaction बार-बार अब यह reaction ध्यान दीजेगा, मैं ऐसी reactions पर फोकस करूंगा क्या होगा, वो सारे metals जो reactive metals हैं, hydrogen के उपर हैं, activity series में उनका reaction कराएंगे पानी के साथ और निकलेगा salt और निकलेगा hydrogen आईए start करते हैं सबसे पहला है potassium थोड़ा color पे ध्यान दीजेगा और reaction पे ध्यान दीजेगा, reactions जितने मैं करा रहा हूँ इसके अलावा कोई reaction तुम लोग मत करना, please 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 मेरे rising star, मेरे सच्चे stars जो है, yes इमांदारी से डटे होंगे, मुझे पूरा यकीन है और मैं आपके साथ ये पूरा chapter one shot में, जी हाँ जुबारा मेनत नहीं करनी पड़ेगी, आपको one shot में ये पूरा chapter तुम्हें finish करा दूँगा इसलिए डटे रहे ना मेरे साथ, ठीक है न और note करते जाओ important चीज जो मिलती जा रही है क्या कहा, notes की tension है, notes की tension मत लेना, ये notes मैं तुमको available करा दूँगा आप अगर हमारे telegram channel पे join कर चुके हैं, याद रखेगा इस channel में कोई भी चीज का charge हम आपसे नहीं ले रहे हैं absolutely free है, हर कुछ free है notes free है, lesson videos free है live sessions free है, previous chat free है हाँ, और बस तिरफ आपका प्यार, आपका पूरा विश्वास मजे चाहिए ये सारे exclusive content ICSC student के लिए बनाए गए हैं जी हाँ, आपके लिए बनाए गए हैं चलिए potassium से start करता हूँ तो potassium को अगर पानी में add करेंगे तो potassium अपने आप में एक highly reactive metal है सबसे reactive metal है, activity series में सबसे उपर है, तो जैसे ही पानी में add करेंगे क्या हो जाएगा, एक silver grey, एक globule बन जाएगा एक silver grey क्या बन जाएगा ताना बन जाएगा, globule बन जाएगा और पानी के उपर क्या करेगा, तेजी से dash करने लगेगा, तेजी से zig zag, zig zag, zig zag move करने लगेगा, हाँ पकड़ नहीं पाएंगे इसको, यह बहुत ही तेज reaction होगा, exothermic reaction होगा यह रहा वो reaction, यह रहा potassium reacts with water to form potassium hydroxide and hydrogen, निकल गई hydrogen gas, तो मैंने यही कहा था मैंने यही कहा था कि metal to react कराएंगे, water से क्या निकलेगा oh oh, salt न लिख करके मुझे लिखना चाहिए था, निकलेगा एक basic yes, basic oxide यह hydroxide मैं दोनों लिख दे रहा हूँ, oxide भी निकलेगा आगे जा करके, यह hydroxide निकलेगा, और plus निकलेगा hydrogen metal water produces basic oxide and hydrogen salt नहीं, please, mind it salt नहीं करेंगे, यह रहा basic hydroxide potassium OH potassium hydroxide तो यह कौन से खलर की flame produce करेगा, तो जब इससे आग लगाएंगे, तो देखेंगे, जब यह जल रहा होगा, तो यह liliac color की flame निकालेगा, यह liliac violet purple hydroxide, यह solution, एक colorless soapy alkaline solution हो, test करना चाहते हैं, तो हाथ में touch करके देख लीजेगा, देखेंगे कि यह soapy मैसूस करेंगे, जैसे साबून होता है घर में, जी हाँ, वैसा ही होगा, एक और ध्यान देना है, कि potassium hydroxide को अगर आप test करना चाहते हैं, कि OH को test करना चाहते हैं, कि यह alkali है कि नहीं है, तो आप red litmus ले आइए, red litmus को क्या कर देगा, यह blue कर देगा, जी, test हो जाएगा, कि यह एक alkali है, ठीक है, और potassium के साथ सावधा नहीं यह बरतनी है, कि potassium को air में नहीं रखना है, क्योंकि potassium highly reactive है, air में भी क्या करता है, catch fire कर जाता है, इसलिए उसको क्या करते हैं, एक inert liquid में, केरुसीन में रखते हैं, और दूसा चीज है, इसको fire tong से, यह tong से touch करते हैं, hand से भी touch नह जाएगा, हाँ, हाथ जल जाएगा, sodium, potassium की बाद अगला metal है, sodium, जैसे से नीचे आते जाओंगा, आपको activity series में जैसे से नीचे के metal पड़ते जाएंगे, उनकी reactivity slow होती जाएगी, तो sodium पानी में float करने लगेगा, sodium जब पानी से react करेगा, तो यह silvery globules बनाएगा, silver के balls बनाए reaction थोड़ा slow होगा, थोड़ा less vigorous होगा, potassium के comparison में, और यहाँ पर भी क्या होगा, sodium पानी से combine करेगा, sodium hydroxide बनाएगा, जो केक अलकली है, और hydrogen gas release कर देगा, color of the flame याद करना बहुत ज़रूरी है, आपसे पुछा जा सकता है, कि sodium के cases में color of the flame क्या होगा, तो आपको color of the flame याद होना चाहिए golden yellow, अब तीसरा element हम करने जा रहे हैं, याद रखिए हम sequence में नीचे आ रहे हैं, हमने topmost सबसे reactive देखा, सबसे reactive potassium, उसके नीचे sodium, अब हम करने जा रहे है calcium, calcium भी पानी से react कर जाएगा, और calcium थोड़ा heavy होता है, sink कर जाएगा, reaction थोड़ा less vigorous होगा, sodium के comparison में, और calcium create करेगा तो बनेगा calcium, hydroxide again एक alkali form करेगा, और ये alkali है, turbid सा होगा, whitish सा solution form करेगा, अगर चेक करना चाहते हैं कि alkali है कि नहीं है, तो बस क्या करो, red litmus paper को सामने ले आओ, blue, red litmus को blue, तो अभी तक हमने पहले तीन elements का इस्तमाल किया, potassium सबसे reactive, sodium उससे कम reactive, calcium उससे कम reactive, इनके लिए आप cold water से reaction नहीं कर पाऒगे है, इनके लिए आपको hot water चाहिए, cold water से magnesium react नहीं करेगा, तो magnesium को react कराने के लिए, hot water, वो भी boiling water, boiling water से react कराएंगे, magnesium को magnesium form करेगा, magnesium hydroxide, again hydrogen release करेगा, क्या magnesium को steam से react करा सकते है boiling water से भी उपर क्या हो सकता है अब तो yes अब यह और intensely react करेगा और एक dazzling white light जो full जोडी में light जलती है कि नहीं दिवाली में अपने full जोडी जलाई होगी तो जो चिंगारी निकलती है जो magnesium light जी हां तो उसी तरह की dazzling white light पैदा करता है magnesium जब वह steam से react करता है तब hydroxide नहीं प्रोड्यूस कर रहा है यहां पर hydroxide प्रोड्यूस कर रहा था और यहां पर क्या प्रोड्यूस कर रहा है oxide magnesium oxide प्रोड्यूस करेगा है hydrogen gases इसलिए मैंने दोनों लिख वाय था को याद करिएगा ठीक है न अब इसके आगे अब hot water से काम नहीं चलने वाला है अब जैसे से नीचे आते जाएंगे हमको जादा क्या करना पड़ेगा steam या hot water का metal है हाँ aluminum आगे जाके बना देता है aluminum oxide यह रहा एल 2-3 यह जो एल 2-3 aluminum oxide है न यह in active layer form कर देता है aluminum के उपर एक coating सी form करता है जिसके बाद aluminum further reaction करना बंद कर देता है और यह whitish coating क्या करती है further hydrogen produce करना रोग देती है तो इसलिए मैंने कहा है hydrogen aluminum is not a good substance to produce hydrogen और क्या कर सकते हैं इससे भी नीचे आएगा इंक को react करने के लिए क्या करना पड़ेगा हीट भी करना पड़ेगा इंक को पहले हीट करो और hydrogen से yes steam के ओवर पास करो हीट and steam दोनों चाहिए तो जैसे से नीचे आते जा रहा है reactivity के लिए और ज्यादा मैं शक्कत और ज्यादा मेहनत करने पड़ रही है इस बार क्या होगा जो जो zinc oxide produce हो रहा है जिंक से zinc oxide produce होगा hydroxide नहीं निकलेगा क्योंकि यह अलकली नहीं है तो hydroxide नहीं निकलेगा जिंक oxide निकलेगा और यह इसकी खास बात क्या होती है जब इसको heat करेंगे तो yellow रहेगा और जब यह cool हो जाएगा तो white तो yellow and hot and white on cooling यह zinc oxide की पहचान नेक्स्ट iron से react कराएंगे तो क्या होगा iron को पानी से react कराएंगे तो iron तो और reactive कम होता है iron को reaction करने के लिए क्या चाहिए extremely heat करना पड़ेगा एक दम red hot करना पड़ेगा क्या एक दम करम दम लावा की तो रहा iron को पिगलाना पड़ेगा red hot करना पड़ेगा और साथ में वानी से react नहीं कराना है steam से react करना है क्या form करेगा try ferric tetra oxide क्या चीज यह रहा try ferric fe3 o4 produce करेगा यह है try ferric tetra oxide और hydrogen gas release यह reaction एक reversible reaction है जरहां यह symbol देखिए यह symbol बताता है यह reversible reaction है कि जैसे जैसे नीचे आते जा रहे है reactivity with water के साथ कम होती जा रही है ठीक है और पानी अब cold water के बजाए hot water से hot water के बजाए boiling water से boiling water बजाए के बजाए से steam से react करने की यह कोशिश कर रहे है और उसके बाद अगब कोशिश करेंगे और जो elements below the activity series है उसके बाद क्या होगा तब जो कान में जो gold की हम लोग पैन लेते हैं यह रिंग पैन लेते हैं क्या कहते हैं क्यों पैनते हैं gold की silver की क्योंकि हमको मालूम है वो noble metals हैं पानी से react नहीं करेंगे पानी में हाथ चला जाए आप कितनी बार जाता ही होगा पानी में जब आप use कर रहे हैं तो आपके body में reaction न कहते हैं activity series या reactivity screen पे आप देखेंगे सबसे टॉप में आपको दुखाई देगा potassium सबसे bottom में दिखाई देगा आपको gold तो सबसे reactive सबसे least reactive और यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा yes copper के ऊपर कहां दिखाई दे रहा है वहां तो है यह नहीं अभी दिखाई देगा यह पर होगा hydrogen hydrogen के जितने ऊपर elements यह hydrogen release करेंगे hydrogen के जितने नीचे element है यह यह hydrogen release नहीं करेंगे with water and with dilute acid नहीं, नहीं, नहीं करेंगे और वो उपर वाले सारे क्या करेंगे YES Water के साथ, Acid के साथ वो सब Hydrogen produce करें समझ गया न? Hydrogen को बीच में घुसेड दिया गया है किसमे? Reactivity Series में क्यों, क्यों, क्यों भाई Hydrogen तो एक Non-Metal है, क्यों घुसेड आ गया है Activity Series of Metals अब आता है, Displacement of Hydrogen from Dilute Acids मैंने बताया, Hydrogen क्या करता है? वो सारे Metals के साथ React करता है जो Activity Series में Hydrogen से उपर है अब Acids Especially Dilute Sulfuric Acid या Dilute Hydro-Kloric Acids को अगर React कराए Metals से उन Metals से, जो Hydrogen से उपर है याद रखिएगा Hydrogen से उपर अले Metals को रखिएट कराएं तो वो Hydrogen जरूर प्रोड्यूस करें पर अगर Below the Activity Series में हो Hydrogen के नीचे वाले जैसे Copper हो गया, Gold हो गया, Silver हो गया Platinum हो गया, इन से रखिएट कराएंगे तो Acid से भी रखिएट कराने वे कोशन आता है, सर, Jink का इस्तमाल क्यों Why Jink? Jink कोई सबसे ज़्यादा पेफर क्यों करते हैं इतने सारे एलिमेंट्स थे सोडियम था, पोटेशियम था उसको क्यों नहीं यूज किया, वो भी तो Hydrogen प्रोडियूस करता है अरे भाई, इनका reaction बहुत Violent है न, control कौन कर पाएगा Burst होने की chances है, फटने की chances है Calcium, magnesium को क्यों नहीं यूज करते हैं, सर अरे बड़ा महंगा है भाई Aluminium को क्यों यूज नहीं करते हैं Aluminium कुछी देर बाद अपने उपर एक Protective layer बना देता है, Aluminium Oxide की अभी reaction दिखाया था, अब इसके बाद reaction करना बंद कर देता है अब iron को क्यों नहीं यूज करते हैं क्योंकि iron में अपने आप में बहुत सारी imputies होती हैं, तो hydrogen के साथ बहुत सारी imputies भी निकलने लेगेंगी इसलिए iron को भी use नहीं करते हैं लेड को क्यों नहीं use करते हैं अच्छा सर लेड भी तो hydrogen पैदा करता है लेड भी क्या करता है, एक insoluble coating form कर देता है, लेड के उपर भी lead upside की coating form हो जाती है, जो further reaction को क्या करती है, stop कर देती है तो यहाँ पी hydrogen बहुत सारी नहीं मिलेगी तो बचा क्या, बचा येस, बचा जिंक, क्या below the metals, hydrogen के नीचे जो metals हैं, तो मैंने का उनसे reaction करेगा ही नहीं जैसे example देखो, copper hydrogen के नीचे होता है activity series में, अब dilute HCL से react करा रहा है क्या हो रहा है, क्या reaction हो रहा है, no reaction तो जो hydrogen के below है, वो तो displaced भी ही नहीं करेंगे, वो तो hydrogen पैदा ही नहीं करेंगे तो अब hydrogen को क्या, alkali से निकाला जा सकता है जवाब है, हाँ, अभी तो हमने सिर्फ बताया dilute acid से react करें, dilute acid से react करने पर hydrogen produce हो रहा है, क्या alkali से होगा, हाँ मैंने का हाँ होगा कुछ elements ऐसे भी हैं, जैसे zinc हो गया, lead हो गया, aluminium हो गया ये acid से भी react करते हैं, और hydrogen produce करते हैं, ये basis से भी react करते हैं और hydrogen produce करते हैं, तो ऐसे को हम लोग कहते हैं, M4 टरिक जी हाँ, क्या ना मैंने का M4 टरिक, ये दोनों से ही क्या कर सकते हैं, react कर सकते हैं इनको hot concentrated alkali से react कराया जाए, जिंको, चै-lead को, चै-lemonium को ये hydrogen produce करते हैं चलिए, आपको एक lab preparation दिखाते हैं, lab preparation का मतलब है, जो laboratory में हम कर सकते हैं screen पे आप एक diagram देख रहे हैं, जी, ये ने कहा था, एक shot में सब कुछ finish करा दूँगा आपको book भी खोलने की जरुवत नहीं पड़ेगी, ये मेरा promise है, आप अपने content के लिए भी attention मत लेजे, ये सब कुछ में आपको absolutely free yes, ये सारे paid contents हैं, और आपके लिए, ICC board के लिए design किये गए हैं, and that too absolutely free है कहीं नहीं सोचा होगा आपने कि आपके लिए इतनी मदद के लिए सरतरुन तयार है, चलिए, तो आप देखेंगे screen पर ये आपको सबसे पहले दिखाई देगा, एक thistle funnel है, thistle funnel में क्या है, thistle funnel में acid है, कौन सा acid है, dilute acid है, कौन सा acid, dilute acid अब dilute hydrochloric acid ले सकते हैं, dilute sulfuric acid ले सकते हैं, thistle funnel को dip किया गया है, एकदम down तक, ठीक है, और नीचे रखा गया है, zinc के granules, zinc के pieces रखा गया है, और यहाँ पर देखें, जो gas produce हो रही है hydrogen, वो इस delivery tube से, yes, इस delivery tube से downward जा रही है, और इस beehive shell की मदद से, इस delivery jar में, yes, इस gas jar में collect हो जा रही है, अब क्या proof है कि इसके अंदर hydrogen collect होई, hydrogen को पहली चीज है कि over water collect कर रहे है, क्यों, क्योंकि पानी hydrogen dissolve नहीं हो, दूसरा, वो water को downward displays करते जाएगी, hydrogen भरती जाएगी, और यह पानी का level downward आता जाएगा, पानी का level नीचे जाता जाएगा, तो यह hydrogen क्लेक्त ही, कैस जार फिल हो जाए, इसको क्या करो, ले आओ बाहर, इसको पानी से बाहर निकालो और इसमें एक burning splinter ले, बहुत समाल के लाईएगा, क्योंकि जब यह burn करेगा, तो एक pale blue, हलके नीले रंगी, सच में, हलके नीले रंगी flame से जलेगा, जिससे पता चल जाएगा कि इसमें hydrogen पै लेना है, येस, जिंक का granule रूप लेना है, और साथ में ला है dilute acid, क्या करेंगे, इसको dip कर देंगे, reaction कुछ इस तरीके से होगा, आईए, reaction कुछ इस तरीके होगा, जिंक अगर HCL acid rate कर रहा है, तो जिंक chloride form करेगा, और hydrogen gas release करेगा, अगर आपने HCL gas acid नहीं लिया है, आपने है, sulfuric acid लिया है, तो जिंक sulfate form करेगा, और hydrogen gas release, अब कोशन आ रहा है सर, जिंक granule ही क्यों सर, जिंक के pieces क्यों नहीं ले रहे हैं, तो granules में अपने आप में जो impurities होती है, वो pure जिंक से ज़्यादा फाइदे मन्द होती है, क्योंकि जो इसकी impurities होती है, जिंक की granules की, वो copper की produce होती है, और इस copper की वजए से, impure जिंक की वजए से क्या होता है, ये catalyst का काम करता है, थार्ट इसका reaction और तेज हो जाता है, तो इसका मतलब है, granule जिंक बहुत फाइदा पहुचा रहा है, reaction fast भी हो जा रहा है, और hydrogen जो collect हो रही है, वो downward displacement of water से collect हो रही है, again मैंने कहा, hydrogen को over the air मत collect करना, क्यों अगर open the air, over the air collect करोगे तो hydrogen और air का mixture एक explosive mixture हो, इसका मतलब है तब hydrogen के साथ अगर क्या करेंगे आप, yes match stick दिखाएंगे, burning splinter लाएंगे तो explosion हो से, तो hydrogen क्या ये जो पैदा हुई है, क्या ये तुरंक यूज करने लाएं का जवाब नहीं, क्योंकि इसी hydrogen में अभी धेर सारी imputes है, hydrogen में hydrogen sulfide, sulfur dioxide, oxides of nitrogen, इतनी सारी imputes है, तो कोई चिंता नहीं है, इन सब के लिए solution हमारे पास है, इसको silver nitrate से react करा देंगे, silver nitrate क्या करेगा, R-sign of phosphine remove कर देगा, lead nitrate से react करा देंगे, lead nitrate इसका hydrogen sulfide remove कर देगा, caustic potential करा देंगे, देखा, एक विमारी बत होगे, 100 इलाज बताऊंगा, तो पोटेश, caustic potential से react करा देंगे, sulfur dioxide, carbon dioxide और oxides of nitrogen भी, इन सब को सारी imputes को remove करने के लिए, एक-एक मेरे पास chemical मौझूद है, तरकश में मेरे बहुत सारे तीर है, क्या कहते हो, एक problem और अनेक solution, अभी खतम नहीं हुआ है, अब जो hydrogen है, वो dry है कि नहीं है, तो एक dry करने के लिए drying agent का, drying agent के रूप में किसको use कर सकते है, calcium chloride को use कर सकते है, और कुसको use कर सकते है, caustic potassium potassium, phosphorus को use कर सकते है, अब question आता है, sulfuric acid को सरक क्यों नहीं use करते है, ये भी तो बहुत अच्छा drying agent है, और sulfuric acid drying agent के साथ क्या करता है, hydrogen के साथ react कर जाए, और हमारा purpose काम नहीं करें, ठीक है न, तो क्या precaution करना चाहिए, इस experiment में precaution ये देना चाहिए, कि hydrogen और oxygen आपस में mix न हो पाए, जो hydrogen produce हो रही है, वो leak न हो जाए, क्योंकि hydrogen, oxygen, एक जहरीला, एक explosive, yes, dangerous mixture बन जाएगा और एक पड़ास धमाका हो सकता है, इसलिए बहुत ध्यान देना है, apparatus सारे airtight होने चाहिए, कोई leakage नहीं होना चाहिए, कोई flame, yes, कोई flame near the apparatus नहीं होनी चाहिए, क्योंकि hydrogen पैदा हो रहा है, दूसरा, जो gas collect होनी चाहिए, वो कुछ देर बाद collect हो, थोड़ी gas remove हो जाने के बाद, थाकि आपको pure hydrogen मिल सकता है, ठीक है, और last में, जो system funnel का जो end था, जो नीचे वाला path, dip of the distil funnel, वो कहा होना चाहिए, under the acid होना है, ताकि gases क्या हो, escape होने का रास्ता निकल जाए, ठीक है, अब test मैंने पहले ही कर दिया है, hydrogen एक combustible gas है, खुद जल जाती है, और hydrogen silently air में burn करती है, और हलका pale blue flame पर्यूस करती है, और साथ में पर्यूस करत है, water, चलने पर hydrogen oxygen के साथ, पानी पैदा करती है, इसलिए मैंने काना, आजकल hydrogen car आ रही है, आपको पता ही कि नहीं है, सच में मैं कह रहा हूँ, hydrogen cell से बनी car आ रही है, hydrogen fuel cell से, अब ये car कोई भी धूआ नहीं प्रोडूस करेगी, जो hydrogen निकलेगा भी, वो oxygen से कमाइन होकर के water बन जाए, इसमें कोई भी आमफुल के मिकल नहीं है, सच में, अब आता है, अगर मुझे hydrogen को बड़े quantity में चाहिए, अरे भाई, मुझे 1000 लिटर hydrogen चाहिए, तो लैपर पेशन से मिलेगा क्या, जवाब है नहीं, तो अब मुझे बड़े scale पे, large scale पे hydrogen चाहिए, किसी मुझे industrial production में काम लेना है, बहुत बड़ी quantity में इसका कहीं इस्तमाल करना है, तो आजाओ, हम बनाते हैं hydrogen, तो जब manufacture करेंगे तो large scale में, इस process का नाम है Bosch, तो पहला step क्या है इसमें, सबसे पहला step है इसमें, कि हम steam को react कराएंगे, steam को react कराएंगे, coke से, coke मतलब carbon series, जिस furnace में react कराएं और उसका नाम है converter, जिस जगह है, जिस एक specially designed furnace में करते हैं, उसे converter, ये reaction आपको वहरी important है, आना चाहिए, क्या reaction है, ये रहा coke, और ये रहा steam, याद रखेगा, steam है ये, red hot steam है, और ये 1000 degree तक, क्या क्या है, heat किया गया है, produce कर रहा है, दो ही gas, एक साथ दो gas बदूरी है, वो भ साथ में क्या हो रहा है, बहुत सारी heat release हो रही है, देखे, प्लस बहुत सारी क्या हो रही है, heat, exothermic reaction है, तो इस gas, yes, is gas, CO plus H2, इस gas का नाम है, water gas, हाँ, confuse कर गया है, water vapor समझ लिया, नहीं, नहीं, अरे पानी जब steam बन जाता है, vapor बन जाता है, तो कहते है, हम water vapor नहीं कह रहे ह करेंगे, फिर, फिर दुबारा क्या करेंगे, steam से heat कराएंगे, और pass over ferric oxide करेंगे, यह ferric oxide क्या है, भाई, ferric oxide इसका catalyst, यहाँ पर F2O3, यह है ferric oxide as a catalyst react कराएंगे, यह हमारा water gas, water gas react with steam, दुबारा steam से react करा रहे हैं, इस बार catalyst का use कर रहे हैं, ferric oxide का, and chromic oxide, CR2O3 as a promoter, यह क्या है, promoter क्या होता है, CR2O3, यह क्या होता है, promoter क्या होता है, promoter वो होता है, जो catalyst की भी efficiency को improve करता है, catalyst तो एक ऐसा chemical होता है, जो speed up the chemical reaction करता है, reactions को तेज करता है, और itself is not used up, जितना था उतना ही रह जाता है, chemical में, वो तो हो गया, ferric oxide, ठीक है, पर यह promoter क्या होता है, promoter इस catalyst की भी efficiency को improve कर देता है, तो promoter है कौन, chromic oxide, और क्या produce हो रहा है, देखे, दो gases, फिर से produce हो रही है, carbon dioxide and hydrogen, और हमें क्या चाहिए, hydrogen, तो again यह खुब सारी heat पैदा करेगा, यह exothermic reaction है, हमें carbon dioxide नहीं चाहिए, हमें चाहिए hydrogen, आओ, कैसे निकालेंगे, अ hydrogen निकालने का दो तरीका है, या तो इस mixture को क्या करो, cold water से pass कर दो 30 atmosphere पे, ठीक है, इस high atmosphere पे pass करने से, high pressure से pass करने पे carbon dioxide dissolve हो जाएगी, और बचे का कौन hydrogen, हो गया separate, क्या एक ही method है sir, नहीं नहीं, जाओ मत भाई, एक और method है, एक और method है, इस carbon dioxide को remove करने का एक और method है, carbon dioxide को निकालने के लिए, caustic potash से pass कर दो, KOH, caustic potash होता है, KOH, that is caustic potash, ये क्या करता है, ये absorb कर लेता है carbon dioxide, किरा, caustic potash carbon dioxide को absorb कर लेता है, और फिर बचता है hydrogen, तो हम दोनों तरीके से क्या कर सकते हैं, hydrogen ले सकते हैं, तो इस तरीके से आपने क्या किया, hydrogen produce कर दिया, large quantity में boss process में, अब एक समस्या हो रहे है, समस्या क्या है, हो सकता है कुछ impurity of carbon monoxide रह जाए, क्योंकि आपको याद होगा water gas बनी थी, याद है ना, सबसे पहले reaction में क्या produce हो था, CO plus H2, और CO, मतलब carbon monoxide, कहीं वो बच गई हो तो, तो उसको भी remove करने लिए क्या करेंगे, इस पूरे solution को पास करेंगे, harmonical cuprous chloride से, क्या क्या क्या, harmonical cuprous chloride से जैसे ही पास करेंगे, तो इसके अंदर जो carbon monoxide होगी, वो इसमें dissolve हो जाए, ये uncombined carbon monoxide है, जो इसके अंदर ही क्या हो गई है, देखे, absorb हो गई है, नतीजा, अब सब कुछ remove और बचा, एक मातर एक चीज, वो है, hydrogen, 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 देखा, bulk में बना लिया, आपके लिए हमने hydrogen, क्या, hydrogen खतम, नई, आई, ये कुछ chemical properties, शरी chemical properties क्या होती है, जब कोई chemical add कर दो उसके अंदर, हाँ, उसके अंदर क्या changes आ रहे हैं, add करने से, तो ऐसी produce को जानने को कहते हैं, chemical properties, जब भी हम chemical properties की बात करते हैं, तो उनके chemical constituents के बारे में समझते हैं, जैसे hydrogen एक बहुत ही reactive element है, non-metal से भी react कर सकता है, metal से भी react कर सकता है, organic compounds है, बहुत, बहुत, बहुत reactive है, आओ एक करके जाने, hydrogen reaction with metallic oxide, तो hydrogen gas क्या कर सकती है, एक strong reducing agent है, याद है, alkali metal की तरह, एक strong reducing agent है, क्या कर सकती है, oxygen को remove कर सकती है, अब आता है, oxidation and reduction, आईए इसको थ्यान से समझेंगे इसपाइब से एक माइन कर सकते हैं और हो सकता है इसका इसको रिमूव कर देना या हाइड्रोजन एड्ट कर देना आईए अब इस रियक्शन पर आप देख सकते हैं पीबी ओ में हाइड्रोजन क्या कर दिया आपने एड्ट कर दिया तो आपने इसको क्या कर दिया पीबी ओ से आपने पीबी बना दिया ऑक्सीजन इसका क्या कर दि समझते हैं, Oxidation क्या होता है Oxidation is defined as a process in which an atom और an ion lose electron जब वो electron lose करें और आपको मालूम होगा metals electrons lose करते हैं, याद है electropositive होते हैं, तो zinc है, देखिए zinc से क्या बन गया, zinc cation बन गया देखिए, Zn2 plus बन गया क्योंकि दो electron क्या कर रहा है, यह lose कर रहा है तो जो क्या करें, electron lose करें अब इसके अंदर क्या आएगा, पहला definition याँ तो oxygen add हो जाए जैसे कि इसमें हो रहा है, carbon में oxygen add हो गया, बन गया carbon dioxide इसको कहेंगे oxidation addition of oxygen और दूसरा क्या हो सकता है यहाँ तो addition of electronegative iron हो जाए, अब आप बोलेंगे सर, electronegative iron क्या होता है, मैंने कहा था non metal, और मैंने ये भी कहा था, कि इसको ध्यान रखना मैं तुमसे पूछूँगा, electronegative iron क्यों होते है, सारे non metals electronegative iron होते है, आप देखे मैं इसमें chlorine add कर रहा हूँ addition of addition of, इसको समझो non metals क्या add कर रहे हैं हम लोग non metal add कर रहे है, chlorine एक non metal है, याद है ना आपको, yes group 17 तो देखे, आपने क्या किया, ये iron chloride है, fecl2 है, आपने एक chlorine इसमें और add कर देखे, अब cl3 बन गया 2 से क्या बन गया, यहाँ पर 3 बन गया, तो एक electronegative iron आपने और जोड दिया है, addition कर दिया, हो गया oxidation, तो हो गया oxidation, तीसरा oxidation oxidation के तीसरी definition, या तो उसमें से hydrogen remove कर दो, जैसे कि इसमें chlorine क्या कर रही है, इसका hydrogen यहाँ से निकाल ले रही है और अपना एक chlorine इसको दे दे रही है, तो hydrogen इसका क्या कर दिया, remove कर दिया, sulfur का, तेखा न, अब sulfur के पास क्या है, देखें, hydrogen नहीं है, तो hydrogen को remove करने वाला भी oxidation है, and last but not the least removal of electro positive iron, क्या remove करेंगे, electro positive iron, मतलब metal remove करेंगे देखें ध्यान से, यहाँ पर potassium iodide है, और यह है hydrogen peroxide यहाँ पर जो potassium iodide है ठीक है, is oxidized to iodine, इसका हमने क्या remove कर दिया, potassium remove कर दिया, potassium एक metal है, metal को remove कर दिया metal को remove कर दिया लिख दे रहा हूँ क्या कर दिया, देख लो, metal को remove कर दिया, electro positive को remove कर दिया, यहाँ potassium iodide था, यहाँ क्या बचा, siriv iodide remove कर दिया न, metal तो इसको भी कहते हैं, oxidation चार तरीके से बता दिया, ठीक है दो addition है, दो removal है ठीक है, अब आता है oxidizing agent, तो जो oxidize करे, जो oxidize करे, वो oxidizing agent है season, example है यह non-metals, chlorine, hydrogen chloride hydrogen peroxide, यह सब सारे non-metals भी आ सकते हैं कुछ example है solid का example ले सकते हैं, कुछ liquid का example ले सकते हैं, और even कुछ gaseous कभी example आप ले सकते हैं, oxidizing agent को आई यह reduction की बात करता है, ठीक ठीक opposite बात करूँगा, वो चारो बात जो बने आपके साथ कही थी, वो चार discussion, चार points कहे थे, वो चारो points करने वाले, तो reduction में क्या होने वाला है, reduction में gain of electron होने वाला है, क्या होने वाला है electron आपके में add होने वाला है, ठीक है यह देखिये क्याहाँ था copper cation, दो electron gain करके copper atom मन गया देखिये, plus लिखा है, तो gain कर रहा है, क्या कर रहा है gain कर रहा है, electron जो electron gain करेगा, वो हो जाएगा reduction, आईए, अब reduction की पहली definition, reduction में पहला concept, removal of oxygen देखिये, hydrogen को add करने पर क्या हो गया इसका oxygen गया copper oxide reduce होके क्या बन गया है copper, देखिये ध्यान से यहां पे ता copper oxide और यहां बचा है copper, तो hydrogen ने क्या करिया इसका oxygen चुरा लिया तो जो oxygen चुरा है हो गया पहला, दूसरा addition of electropositive iron, again अब आप देखिये, एक metal iron जिसको हम electropositive iron बोलते हैं एक metallic iron को या, एक metallic iron add करेंगे किसमे add करेंगे, देखिये यहां पे mercury chloride है, देखिये ध्यान से ध्यान दे रहे हैं आप यहां mercury chloride में Hg2 हो जा रहा है twice हो जा रहा है mercury chloride mercury chloride क्या हो जा रहा है add हो जा रहा है mercury एक metal है यहां से mercury chloride double हो जा रहा है addition हो जा रहा है ठीक है, मर्कूरस से मर्कूरिक बन जा रहा है, यहां पर मर्कूरस है, सिंगल मर्कूरी है और यहां पर HG2 है, डबल हो जा रहा है, ठीक है, तो addition of mercury के साइड हो जा रहा है, नेक्स्ट है, addition of hydrogen, या तो hydrogen add करने वाले, यहां पर देखिए, आप copper, yes, sorry, chlorine में क्या add कर रहे है, hydrogen sulfide ये अब आप ध्याँ से देखिए, hydrogen जब इसमें add हो जा रहा है, तो यह hydrogen chloride बन जा रहा है, तो again addition of hydrogen, chlorine में hydrogen add हो गया, हो गया, चौथा और आखरी, last removal of electronegative ion, क्या करें, electronegative ion, non metallic ions को remove करें, अब आप ध्याँ से देखिए, ferric chloride को, यह रहा, ferric chloride, fecl3 है, वहाँ पर ferric chloride है, और यहाँ पर आते आते क्या बन गया है, fecl2 हो गया है, तो यहाँ से यहाँ पर क्या हो गया, electronegative ion, चार्थ non metal एक कम हो गया, यहाँ पर 3 था, देखिए, Cl3, यहाँ पर 2 बचा है, और chlorine एक non metal है, आप जानते हैं, removal हो गया उसका, और जब जब ऐसा होगा, आप इसे कहें, reduction, तो एक याद कर लो, दूसरा मत याद करो, दूसरा इ होने वाला है, तो आईए reducing agent के बारे में जाने, तो जो भी reduction का काम करते हैं, yes, जैसे hydrogen sulfide कर रहा था, ammonia कर रहा था, hydrogen खुद कर रहा है, तो यह सब हो सकते हैं, क्या यह भी solid liquid gas हो सकते हैं, मेरा जवाब है, हाँ, एक एक कर लो याद, solid में, carbon liquid में, hydrogen peroxide, और gaseous में, खुद hydrogen sulfide होगा है, आईए, अब एक ऐसा reaction, जो दोनो एक साथ show करेंगे, oxygen भी हो, reduction भी हो, तो इसका नाम क्या देंगे, redox, reduction के लिए है, reduction के लिए, oxygen के लिए, तो एक तरह से कोई reaction, अगर oxidation हो रहा है, तो किसी न किसी का, क्या कहते हो, अगर कोई oxidize हो रहा है, तो कोई न कोई तो reduce हो वह रहा होगा आए इसको देखते हैं हमारे example में यह जो copper oxide है यह oxidizing agent है कैसे मालम चला सारी oxidizing agent है क्योंकि इसके पास oxygen मौझूद है hydrogen कौन है यह reducing agent है मैंने लिख दिया reducing agent अब दिखे copper oxide यहां से यहां तक क्या हो रहा है copper oxide से copper और अचला है इसको हम बोलेंगे reduced गोर जा रहा है जब की hydrogen क्या बन जा रहा है water बन जा रहा है इसे हम क्या बोलेंगे oxidized को एक रेक्षिन दोनों कुछ होरा है oxidation भी हो रहा है और reduction वी हो रहा है याद रखेगा जो हमारे पास यह Ηे रियक्टेंट्स हैं दोनों कौन reactants है copper oxide और hydrogen यही agents होते हैं क्या agents ही आगे जा करके क्या हो जाते हैं oxidize या reduce हो जाते हैं तो इस तरीके से यह पूरा chapter 1 shot में मैंने आपके लिए finish कर दिया है yes ऐसा कोई भी content आपके लिए नहीं बना रहा है मैं इसको पूरा वचन के साथ पूरा पूरे शिदत के साथ पूरे इमान दरी के साथ कह सकता हूँ आप चाहे तो पूरा google कर लो yes पूरा google कर डालो आपको ऐसे latest और most exclusive explanation कोई नहीं समझा रहा होगा एक बार मेरे कहने पे try करके देख लो yes यह channel exclusive channel है और सिर्फ और सिर्फ मेरे rising star के लिए यह मेरे ICSC class 9 के batch का नाम है हाँ मैंने आपकी पसंद से आपका नाम रखा था rising star मेरे सारे batches में आप देखेंगे star नाम आपको मिलेगा हाँ आप चाहे तो check करके देख लिए चाहे वो 9 का हो 10 का हो 11 का हो 12 का हो तो आपके प्यार से इस star, star stands for s, sir, t, a, tarun and r is rupani तो sir, tarun, rupani इसी तीन words से मनाया गया है यह star और आप मेरे है सच्चे अगर rising star तो सारे questions को जो comment box में दिया है उसको जरूर reply करिएगा और मुझे भी खुशी होगी आपके हर एक answer का जवाब दे करके तो मिलते हैं अगले lesson वीडियो में इसमें आपकी पसंद के lesson होगा और एक request करूँगा अगर अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया तो please, please, please इस channel को subscribe कर लिजे क्योंकि इस content को बनाने के लिए बहुत मैनत लगती है यह exclusive content है, मैं खुद बनाता हूँ, yes मैं किसी भी dependent नहीं रहता हूँ मैं swam, खुद बनाता हूँ आप लोगों के लिए content मिलते हैं, thank you and love you and God bless you, bye from now